Hello everyone, welcome to my channel Aasma ki recipe. तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ haleem की रेसिपी। रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो haleem बनाने के लिए सबसे पहले ये देखिए हमने यहाँ पे दालें ले ली हैं। तो यहाँ पे ये देखिए ये मसूर की दाल है, तो सारी दालों को मैं यहाँ पे 100-100 ग्राम ले रही हूँ। तो मसूर की दाल ले लिया हमने और ये साथ में ले लिए हैं उड़द। तो यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ मैं इतना इतना, लेकिन मैंने दालों को और haleem को भिगो के रख दिया है पहले ही। साथ में हमने यहाँ पे साबुत मसूर और ये देखिए चावल ले लिए हैं अपने, बासमती कच्चा चावल है ये, तो ये चावल ले लिए हैं। और साथ में अभी ये ले लिया है हमने गेहूँ, जो गेहूँ कुटे हुए होते हैं जिसको haleem बोलते हैं, तो ये ले लिए हमने साथ में। और ये लिए हमने यहाँ पे 500 ग्राम, हाफ के जी। तो ये इस तरह से बाज़ार में आसानी से मिल जाते हैं गेहूँ कुटे हुए। और साथ में लिए हमने चने की दाल, तो इससे haleem में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो दाल आप कोई भी अपनी पसंद से डाल सकते हो, मूंग दाल, उड़द दाल। तो अभी इन सारी दालों को एक साइड रख देते हैं और जो हमने haleem भिगो के रखा हुआ है, तो ये देखिए मैंने पहले ही 2-3 घंटे पहले इसको अच्छे से भिगो के रख दिया था, जिससे गलाने में आसानी हो जाती है और बहुत जल्दी गल जाता है ये। तो उन दालों को मैं खाली आपको दिखा रही थी, लेकिन मैंने पहले ही 2-3 घंटे पहले इसको भिगो के रख दिया है और अच्छे से हमने इसको धो लिया है। तो अभी इसको कुकर में डाल लेते हैं। तो इसको कुकर में डाल के हम सीटी लगाएंगे और जो कि हमारा पहले से ही भीगा हुआ है तो बहुत जल्दी गल जाएगा। तो यहाँ पे सारे दालें और haleem हमने इसमें डाल दिया है। तो अभी साथ में डाल देते हैं नमक। तो 2 चम्मच भर के इसमें मैं नमक डाल दूँगी और साथ में इसमें जाएगा 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसमें अभी साथ में हम डाल देंगे पानी। तो इसमें बस इतने ही मसाले जाएंगे और बाकी मसाले हम गोश्त में डालेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए काफ़ी सारा मैंने पानी डाल दिया है, कम से कम 2 लीटर के करीब मैंने इसमें पानी डाल दिया है। और अभी एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और जिससे haleem बॉयल करते समय ऊपर ना आए तो इसमें हम तेल डाल देंगे थोड़ा सा। जब हम सीटी लगाएंगे तो ये उबलेगा नहीं ऊपर को। तो अभी हम इसको गैस पे रख देते हैं और 3-4 अच्छे से सीटियाँ लगा लेते हैं। जब तक haleem हमारा उबल रहा है तब तक हम दूसरी तैयारी कर लें। तो यहाँ पे हमने गोश्त ले लिया है और ये बड़े का गोश्त है, तो इसको मैंने अच्छे से धो लिया है और ये हड्डी वाला गोश्त है। Haleem में हड्डी वाला गोश्त बहुत अच्छा होता है। तो धोने के बाद में हम इसको कुकर में डाल लेंगे और साथ में डालेंगे इसमें कुछ मसाले। तो यहाँ पे आधा चम्मच डालूंगी मैं हल्दी, 2 चम्मच भर के धनिया पाउडर और इसमें साथ में जाएगा 1 चम्मच भर के लाल मिर्च और उसके साथ में 1 चम्मच इसमें डाल देंगे हम नमक और इसके साथ में जाएगा भी 1 चम्मच भर के ज़ीरा पाउडर। और अभी साथ में हम डालेंगे इसमें गरम मसाला, क्योंकि हम इसमें कोई भी खड़ा गरम मसाला नहीं डाल रहे हैं, तो इसमें हम 1 चम्मच भर के गरम मसाला डाल देंगे। तो 1 चम्मच भर के मैंने इसमें डाल दिया है मीट मसाला। और अभी हम साथ में हमने अदरक, लहसुन और प्याज को पीस के अच्छे से ग्राइंडर जार में पेस्ट बना लिया है तो वो अभी हम इसमें ऐड कर देंगे। और अभी इसमें से आएगा तेल तो यहाँ पे मैं दो चम्मच भर के इसमें सरसों तेल ऐड कर रही हूँ। आप जो भी तेल खाते हो वो डाल सकते हो। और अभी इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, डेढ़ कप के लगभग। तो अभी इसमें पानी ऐड कर देंगे और अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, आपको मैं एक बार याद दिला देती हूँ, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अभी हम इसका लिड लगा के और इसमें दो तीन सीटियाँ लगा लेंगे गोश्त के गलने तक। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे गैस पे हमने रख दिया है। तो इधर हमारा haleem उबल रहा है और इधर हमने गोश्त को रख दिया है दूसरे कुकर में। तो यहाँ पे गोश्त का कुकर हमने खोल लिया है। तो आप देख सकते हो कि कितना बढ़िया यहाँ पे गोश्त भुना है हमारा। तो एक बार इसको चला लेते हैं और आप देख सकते हो कि मसाले और तेल बिल्कुल अच्छे से अलग हो चुका है। तो गोश्त यहाँ पे हमारा बहुत अच्छे से भुन चुका है। फ्रेंड्स, एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्थी और टेस्टी रेसिपी है। एक बार बनाओगे तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे ऑफ़ कर दिया है और अभी haleem को देख लेते हैं। तो ये देखिए, haleem भी हमारा यहाँ पे काफ़ी अच्छे से गल चुका है, क्योंकि हमने इसको पहले से सोक करके रखा हुआ था। अगर पहले से haleem को भिगो के रख देते हैं तो बहुत जल्दी गल जाता है। तो अभी इस कुकर से हम बड़े बर्तन में किसी में इसको पलट लेते हैं। तो यहाँ पे हमने भगोने में इसको पलट लिया है और अभी अच्छे से इसको हम मैश करेंगे। तो अभी यहाँ पे हम लकड़ी का एक मैशर ले लेंगे और उससे इसको अच्छे से घोटेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने लकड़ी का मैशर ले लिया है, इसको घोटा भी बोलते हैं। तो इससे अच्छे से हम इसको मैश कर लेंगे। फ्रेंड्स, मैं आपको एक बार फिर से याद दिलाती हूँ, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और रेसिपी आपको कैसी लगी वो भी मुझे कमेंट्स करके बताइए। तो यहाँ पे हमने ये देखिए अच्छे से इसको मैश कर लिया है। तो अभी इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पानी यहाँ पे हमें ठंडा नहीं डालना है, गर्म पानी डालना है। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही पानी को गर्म होने के लिए रख दिया था। तो अभी हम इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे। तो जिस कुकर में मैंने haleem को उबाला है उसी में मैंने पानी गर्म करके और ये देखिए इसी में डाल दूँगी मैं। तो जितनी भी आपको यहाँ पे गाढ़ा रखना है, थिकनेस रखनी है, आप रख सकते हो। तो अभी जो हमने गोश्त को भून के रखा हुआ है वो इसमें ऐड कर देंगे यहाँ पे। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो अभी मुझे ये गाढ़ा लग रहा है, मैं इसमें थोड़ा और पानी डालूँगी क्योंकि इसको अभी हमें पकाना भी है 10-15 मिनट के लिए। इसको हम haleem, दलीम या khichda किसी भी नाम से बोल सकते हैं।
तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी इसमें और डाल दूँगी। तो जिसमें हमने गोश्त भूना था उसी कुकर में मैंने पानी गर्म करके और डाल दिया है। तो आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी इसी तरह से रखना है हमें। ये देखिए, तो अभी हम इसको और 10 मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे इसमें एक अच्छा सा उबाल आ जाए, दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। अभी मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच भर के गरम मसाला। तो ये देखिए यहाँ पे इसको हम मिक्स कर लेंगे। तो मैंने एक पाउच गरम मसाले का यहाँ पे डाल दिया है, छोटा वाला। तो इस टाइम पे गरम मसाला ऐड करने से इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है। और अभी साथ में हम एक चम्मच भर के इसमें डालेंगे काला नमक। तो काला नमक का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो अभी इसको भी मिक्स कर लेंगे और 10 मिनट के लिए हम इसको अभी मिक्स करके गैस पे रख देंगे। एक बार इस रेसिपी को मेरे तरीके से ज़रूर बनाकर देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये देखिए यहाँ पे इसमें उबाल आने लगा है, आप देख सकते हो इसकी थिकनेस। तो अभी मैं यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी और इसको हम तड़का लगाएंगे। तो तड़के के लिए एक पैन ले लिया है और उसमें मैं थोड़ा सा तेल डाल दूँगी और उसमें हमें प्याज का तड़का लगाएंगे हम। तो इसमें मैं प्याज डाल दूँगी। ये देखिए इस तरह से मैंने बारीक बारीक प्याज को कट कर लिया है। जितनी बारीक प्याज होगी उतनी जल्दी से फ्राई हो जाएगी। तो इसका हमें एकदम ब्राउन कलर लाना है प्याज का। तो इसको हम फ्राई कर लेंगे। ऊपर से इस तरह से तड़का लगाते हैं haleem के ऊपर तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए प्याज का कलर यहाँ पे ब्राउन हो चुका है। अभी मैं इसमें से थोड़ी सी प्याज निकाल लूँगी क्योंकि बाद में इसको हम सर्व करते टाइम ऊपर से डालेंगे। तो थोड़ी सी प्याज हम इसमें से निकाल के रख लेंगे और बाकी इसके ऊपर haleem के ऊपर डाल दूँगी मैं। तो बाकी का हम इसके ऊपर डाल देंगे। और ये देखिए कितना बढ़िया सा हमारा haleem बनके तैयार है। तो चलिए अभी इसको हम सर्व कर लेते हैं।
तो ये देखिए haleem बनके यहाँ पे हमारा तैयार है। इसके ऊपर अदरक, नींबू, हरा धनिया, हरी मिर्च काट के मैंने इसके ऊपर से डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।